हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zomato के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों काफ़ी सारे लोगों का मेरे पास क्वेरी आ रहा था कि हमने सर वन फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में स्टॉक खरीदा है, अब क्या करना चाहिए। ऑलमोस्ट लोगों, उन सब लोगों को हंड्रेड परसेंट तक का नुकसान देखने को मिल रहा है। सेवेंटी फाइव से आप देख सकते हैं वन फिफ्टी रुपीज़ का। तो अब क्या करना चाहिए दोस्तों उन, उन सभी को, क्या बाय करना चाहिए, क्या सेल करना चाहिए या एवरेज करना चाहिए और क्या होल्ड करना चाहिए, और क्या होंगे दो मार्च के intraday target, stop loss and resistance. तो वीडियो का एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स कुछ खबरों पर अपन बात करते हैं। तीन दिन मैंने अपडेट नहीं दिया था तो अब, अब देख सकते हैं निफ्टी में, निफ्टी फिफ्टी में, निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स जो है उसके अंदर दोस्तों आप कह सकते हैं कि Zomato, पेटीएम और नायका की एंट्री होने वाली है। प्लस दोस्तों दूसरी खबर ये है, Zomato incorporates wholly owned NBFC Zomato financial services limited. जी हाँ दोस्तों, एनबीएफसी का ऐलान कर दिया है। अब दोस्तों कंपनी का नाम ये दिया गया है Zomato फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड। और आप देख सकते हैं एक्टिव बाय वॉल्यूम में दोस्तों Zomato का स्टॉक ऑलमोस्ट आठवें नंबर पर आज ट्रेड करा है। इकतालीस बिलियन की वॉल्यूम स्टॉक में देखने को मिली है। कल की जो वॉल्यूम थी यानी फ्राइडे की जो वॉल्यूम थी उसके मुताबिक ऑलमोस्ट दोस्तों पाँच से सात मिलियन वॉल्यूम का फर्क देखने को मिल रहा है दोस्तों आज की वॉल्यूम में। आप देख सकते हैं बाईस ब्लॉक डील स्टॉक के अंदर आज इंट्राडे के अंदर हुई है। स्टॉक दोस्तों फिफ्टी परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है अपने फिफ्टी टू वीक हाई से। जी हाँ दोस्तों, वन सिक्सटी नाइन का इसका फिफ्टी टू वीक हाई है, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट की गिरावट स्टॉक में देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ऐसे इन्वेस्टर्स है, काफ़ी ज़्यादा ऐसे ट्रेडर्स हैं जिन्होंने सोचा था कि आज बाय करके तीन चार दिन में सेल कर देंगे, बट आप कह सकते हैं कि स्टॉक ने धोखा दे दिया, सौ रुपये का लेवल भी तोड़ दिया, सेवेंटी नाइन रुपीज़ के लेवल्स पर अभी ट्रेड कर रहा है। तो डेफिनेटली दोस्तों अगर आपने वन सिक्सटी नाइन रुपीज़ के लेवल्स पर बाइंग करी है या वन सिक्सटी रुपीज़ के लेवल्स पर बाइंग करी है तो मेरी यही सलाह होगी कि आप एवरेज कर लीजिए। डेफिनेटली आपको एक सौ बीस, एक सौ तीस तक का एवरेज मिलेगा, बट डेफिनेटली वन ट्वेंटी एंड वन थर्टी तो within one year definitely stock आता हुआ देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों टेक्निकल्स की बात कर ले दोस्तों, टेक्निकली स्टॉक अभी बेयरिश जोन में ट्रेड कर रहा है। अभी ज़्यादा कुछ दोस्तों टेक्निकल में बताने का नहीं है क्योंकि आप सभी आप देख सकते हैं अभी रेड रेड नजर आ रहा है स्टॉक के अंदर। एंड अब रेजिस्टेंस की मैं बात कर लूँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं अगर वेडनेसडे के दिन, कल तो दोस्तों हॉलीडे है, महाशिवरात्रि की छुट्टी है, तो आप देख सकते हैं एटी थ्री रुपीज़ सिक्सटी पैसे एक रेजिस्टेंस बनेगा। अगर ये रेजिस्टेंस टूटता है वेडनेसडे के दिन तो डेफिनेटली एटी एट रुपीज़ तक की जगह बन सकती है। बट अगर ये रेजिस्टेंस नहीं टूटेगा तो स्टॉक हो सकता है अस्सी से तिरासी की रेंज में घूमता हुआ देखने को मिले। अब अगर लोअर साइड की बात कर लूँ दोस्तों तो दोस्तों लोअर साइड रिस्क सिर्फ और सिर्फ सेवेंटी फाइव रुपीज़ तक का है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि सेवेंटी फाइव रुपीज़ फोर्टी पैसे का रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है, तो दोस्तों स्टॉक इससे नीचे गिरावट नहीं करेगा। अब दोस्तों स्टॉक के आज की वॉल्यूम की बात कर ले तो दोस्तों आज फोर्टी वन मिलियन की वॉल्यूम स्टॉक में देखने को मिली है। ऑलमोस्ट अस्सी रुपए के लेवल पर दोस्तों स्टॉक ट्रेड कर रहा है। एक रुपए पंद्रह पैसे की दोस्तों स्टॉक में तेजी देखने को मिली है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं Zomato के इंट्राडे चार्ट्स पर और कल के एंड लॉन्ग टर्म के intraday target, stop loss and resistance पर चर्चा करते हैं।
तो दोस्तों Zomato के अपन इंट्राडे चार्ट्स पर आ गए। ऑलमोस्ट दोस्तों एट्टी वन रुपीज़ तक का लेवल आज Zomato के स्टॉक ने रीच किया, बट उस लेवल से आज स्टॉक में गिरावट देखने को मिली है। अगर मैं पाँच दिन का चार्ट देखूँ तो दोस्तों पाँच दिन में zero point six three percent का गेन है, एक महीने में पंद्रह परसेंट का डाउनफॉल, छः महीने में forty nine, thirty nine percent का डाउनफॉल और एक साल में ऑलमोस्ट थर्टी सिक्स परसेंट का ड्रॉ डाउन दिखाया है दोस्तों स्टॉक ने। तो दोस्तों अब लेवल्स की मैं बात करूं तो दोस्तों वेडनेसडे के दिन अगर मार्केट में मान लीजिए गैप डाउन ओपनिंग होती है या फिर गैप अप ओपनिंग होती है तो आपको दोनों सिनेरियो का मैं आपको टारगेट बताऊंगा। अगर गैप अप ओपनिंग होती है और स्टॉक अगर 82 के लेवल पर मिलता है आपको ओपनिंग में, तो आपको उस समय बाइंग नहीं करनी है। ये रेंज आपको बताता हूँ, अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो दोस्तों 81 से 82 की रेंज में आप स्टॉक में बाइंग कर सकते हैं, यानी आपको 82 के नीचे ही बाइंग करनी है स्टॉक के अंदर। अब दोस्तों अगर गैप डाउन हो जाता है तो डेफिनेटली आपको हर लेवल पर बाइंग करनी होगी। अगर मान लीजिए सेवेंटी एट रुपीज़ के लेवल पर स्टॉक मिलता है तो दोस्तों डेफिनेटली काफ़ी अच्छा लेवल है, इस लेवल पर आप बाइंग कर सकते हैं। और अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, अगर आप एवरेज करना चाहते हैं, अपने हायर लेवल्स पर लिया है, तो सेवन एट्टी के नीचे आप कोई से भी लेवल पर लीजिए, स्टॉक सही लेवल पर मिल रहा है। एट्टी के नीचे आप डेफिनेटली स्टॉक में एवरेज कर सकते हैं। एंड अब अगर टारगेट की मैं बात करूं तो दोस्तों एट्टी फोर रुपीज़ तक का अगर लेवल रीच हो जाता है तो इंट्राडे में एट्टी एट रुपीज़ तक का टारगेट्स भी विजिबल है। तो डेफिनेटली दोस्तों एट्टी थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसे का पहला टारगेट होगा एंड सेकंड टारगेट 85 रुपीज़ तक का होगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आपको Zomato के स्टॉक में खरीदारी करके चलना है एट्टी फाइव रुपीज़ तक के टारगेट के लिए वेडनेसडे के दिन। एंड अब लॉन्ग टर्म टारगेट की बात कर लूँ दोस्तों, मुझे लगता है फिर से विद इन वन और टू ईयर वन फिफ्टी रुपीज़ तक का लेवल आपको देखने को मिल सकता है। ऑलमोस्ट दोस्तों यहाँ से 50% ऊपर है टारगेट, बट डेफिनेटली दोस्तों आराम से ये टारगेट रीच हो सकते हैं। मार्केट अभी दोस्तों आप काफ़ी ज़्यादा करेक्ट होते हुए देखने को मिले, ऑलमोस्ट 2000 पॉइंट्स का करेक्शन आ गया दोस्तों निफ्टी में। तो डेफिनेटली दोस्तों आप कह सकते हैं कि मार्केट जब भी रिकवरी करेंगे तो ये 2000 पॉइंट्स नहीं 4000 पॉइंट्स की रिकवरी में बदलेगी और ऑलमोस्ट निफ्टी 20,000 भी रीच कर सकता है। तो दोस्तों उस सिनेरियो में डेफिनेटली आप कह सकते हैं कि Zomato का स्टॉक डेढ़ सौ से दो सौ रुपये के रेंज में ट्रेड कर सकता है। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends watching this video.